नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और बच्चों अपने बात करेंगे अपना जो Ncert का नया सिलेबस स्टार्ट हुआ है, Ncert का जो सिलेबस स्टार्ट हुआ अपने टेंथ क्लास का, कौन से का बच्चों, टेंथ क्लास का। अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये अपने सेशन, सेशन अपने 2021-22 के लिए है। Ncert का सिलेबस कौन सा, अपने साइंस की बात करेंगे बच्चों, साइंस इसमें हम बात करेंगे अपना। इसमें जो पहला चैप्टर है वो अपना स्टार्ट करने वाले हैं। अगर हम बच्चों बात करते हैं अपने पहले चैप्टर की, तो पहला जो अपना चैप्टर आता है वो आता है बच्चों कौन सा, रासायनिक अभिक्रिया एवं परिवर्तन। अपना कौन सा बच्चों, चैप्टर फर्स्ट। और चैप्टर फर्स्ट की बात करते हैं तो कौन सा अपने पास, रासायनिक अभिक्रियाएं, अभिक्रिया एवं परिवर्तन का है बच्चों, रासायनिक अभिक्रिया एवं सॉरी समीकरण। ये अपना पहला चैप्टर है, ये अपने चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। अगर हम बच्चों बात करते हैं इस चैप्टर के अंदर जो अपना पहला टॉपिक आता है उसमें अपने पहले जो टॉपिक स्टार्ट होता है वो होता है परिवर्तन से। भी परिवर्तन क्या होता है, अपने परिवर्तन से ये टॉपिक स्टार्ट होता है। परिवर्तन की अपने बात करते हैं तो परिवर्तन क्या होता है इसकी बात करेंगे। तो परिवर्तन की अगर बात करें तो बच्चों परिवर्तन क्या होता है, कोई भी पदार्थ है अपने पास, कोई भी पदार्थ अपने ले सकते हैं तो अपने कह सकते हैं किसी भी पदार्थ, पदार्थ के रंग, रंग हो गया, उसकी अवस्था हो गई, उसके गुण धर्म हो गई, यानी किसी भी पदार्थ के रंग, अवस्था, गुण धर्म में परिवर्तन होना या गुण धर्म का अपने कह सकते हैं गुण धर्म का बदलना, गुण धर्म का बदलना परिवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों, परिवर्तन कहलाता है। परिवर्तन की डेफिनेशन समझ में आ गई। परिवर्तन क्या है, कोई भी अपने पास पदार्थ है, उस पदार्थ के रंग बदल रहा, उसकी अवस्था बदल गई, उसके गुण धर्म बदल गए, और ये सब जो चेंज हो रहे हैं या ये जो बदल रही है क्या कहलाता है, परिवर्तन कहलाता है। अब देखो परिवर्तन दो प्रकार का होता है। परिवर्तन कितने प्रकार का होता है बच्चों, परिवर्तन दो प्रकार का होता है। परिवर्तन कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। एक आता है अपने पास भौतिक परिवर्तन, एक कौन सा आता है अपने पास भौतिक परिवर्तन, और दूसरा आता है अपने पास है रासायनिक परिवर्तन। दूसरा कौन सा आता है अपने पास, रासायनिक परिवर्तन। ठीक है बच्चों, भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। एक अपने पास यहाँ पर कौन सा है, फिजिकल चेंज है, और एक अपने पास कौन सा है, केमिकल चेंज है। परिवर्तन दो प्रकार के हो गए, पता चल गया आपको। अब देखो अपने पहले बात करते हैं भौतिक परिवर्तन की। पहला अपने पास परिवर्तन कौन सा है बच्चों, भौतिक परिवर्तन है। अगर हम भौतिक परिवर्तन की बात करते हैं तो भौतिक परिवर्तन क्या होता है? भौतिक परिवर्तन वह परिवर्तन होता है जिसमें पदार्थ के भौतिक गुण तथा अवस्था में परिवर्तन होता है। यानी अपने कह सकते हैं वह परिवर्तन, वह परिवर्तन जिसमें पदार्थ के भौतिक गुणों, पदार्थ के भौतिक गुणों वह अवस्था में परिवर्तन होता है। भौतिक गुणों व अवस्था में क्या होता है बच्चों, परिवर्तन होता है, अवस्था में परिवर्तन होता है। जबकि रासायनिक गुण नहीं बदलते हैं, जबकि रासायनिक गुण नहीं बदलते हैं, उसके रासायनिक गुणधर्म वो नहीं बदलेंगे, रासायनिक गुणधर्म नहीं बदलते हैं, नहीं बदलते हैं। क्या कहलाएगा बच्चों, भौतिक परिवर्तन कहलाता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। अब ये तो आपको पता चल गया कि कोई भी पदार्थ है उसकी भौतिक भौतिक गुण व अवस्था में परिवर्तन होता है। ये भौतिक अपने क्या है, भौतिक गुणों, भौतिक गुणों व अवस्था में परिवर्तन होता है, जबकि उसके रासायनिक जो गुणधर्म है उनमें परिवर्तन नहीं होता। अब हमें ये पता होना चाहिए कि रासायनिक उसके भौतिक गुणधर्म हैं कौन से। भी अपने ये तो पता चल गया कि भौतिक गुणधर्म उसके चेंज नहीं होते, तो भौतिक गुणधर्म उसके कौन से हैं। जैसे अपने बात करते हैं भौतिक गुणधर्म हैं कौन से उसके, तो भौतिक गुणधर्म की अगर हम बात करते हैं बच्चों तो भौतिक गुणधर्म उसके कौन कौन से आ जाएंगे। जैसे अगर हम भौतिक गुणधर्म की बात करते हैं तो इसमें उसकी एक तो आ जाती है अवस्था, अवस्था भौतिक गुणधर्म में अवस्था आ जाते हैं, कलर रंग आ जाता है, ठीक है। रंग के बाद अगर बात करें तो गंध आ जाती है, गंध में परिवर्तन जरूर होता है। ये इसके क्या है, भौतिक गुणधर्म है। तो अवस्था, रंग, गंध इत्यादि में तो परिवर्तन हो सकता है, लेकिन उसके रासायनिक गुणधर्म, जैसे रासायनिक गुणधर्म के अपन आगे बात करेंगे, लेकिन फिर भी अपने थोड़ी सी यहाँ पर बात कर लेते हैं। रासायनिक गुणधर्म मतलब एक तो उसके अंदर के बंध बदल जाना, उसके जो बॉन्ड होते हैं वो बदल जाए, अगर नया पदार्थ प्राप्त हो जाए, या उसकी अपने बात करते हैं अवस्था के साथ साथ उसके जो आंतरिक अणुसूत्र है वो भी बदल जाए तो वो रासायनिक परिवर्तन होता है। तो अपने ये भौतिक परिवर्तन है। जैसे अपने एक एग्जाम्पल की बात करते हैं, हमारे पास क्या है, बर्फ़ है। हमारे पास क्या है बच्चों, बर्फ़ है। हमने क्या ली, बर्फ़ ले ली।
हमने क्या ली बच्चों? बर्फ़ ली। बर्फ़ कैसी है? ठोस है। आपको पता है बर्फ़ ठोस होती है। लेकिन इसका भी अगर हम सूत्र की बात करें तो एच टू ओ सूत्र होता है इसका। अगर इस बर्फ़ को हमने क्या किया बच्चों, ठंड गर्म किया, थोड़ा सा क्या किया, गर्म किया, या फिर अपने सामान्य ताप पर छोड़ देते इसको, तो ये क्या बन जाएगी? जल बन जाएगी। जल कैसा है? तरल है या द्रव है? ठीक है, द्रव है। लेकिन इसका भी जो सूत्र होगा वो क्या होगा? एच टू ही होगा। यदि इस जल को हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं, जल को क्या करते हैं अपने, गर्म करते हैं, तो ये क्या बन जाती है? भाप बन जाती है। यानी क्या बन जाती है? वाष्प बन जाती है। क्या बन जाती है? वाष्प बन जाती है। लेकिन वाष्प है ये कैसी अवस्था है बच्चों? गैसीय अवस्था है। ये क्या है? गैस है। लेकिन इसका भी अणुसूत्र होता है वो क्या है? एच टू है। अब देखो यहाँ पर अगर हम वाष्प को क्या करते हैं, ठंडा करते हैं, वाष्प को क्या करते हैं, ठंडा करते हैं। वाष्प को ठंडा करेंगे तो क्या प्राप्त हो जाएगा? जल प्राप्त हो गया ना। वाष्प को ठंडा किया, क्या प्राप्त हो गया? जल। इस जल को हमने और ठंडा और ज़्यादा ठंडा किया, और ज़्यादा इसको हमने क्या किया, ठंडा किया, तो ये किसमें बदल गया? बर्फ़ में बदल गया। अगर इसको हल्का गर्म किया तो किसमें बदल गया? ये जल में बदल गया। अब यहाँ पर देखो ये जल है, अपने यहाँ पर जो बीच में मीडियम है वो क्या है? अपने पास जल है। मुख्य अपने पास यहाँ पर क्या है? जल है, जिसका अणुसूत्र एच टू है। यदि हम इसको क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, तो वाष्प में बदल रहा है। अगर हम क्या करें, इसको ठंडा कर रहे हैं, तो किसमें बदला है वापस से? ये वाष्प है, इसको ठंडा करें किसमें बदला है? जल में बदला है। यानी एक बात हमारी यहाँ पर समझ में आ जानी चाहिए कि भौतिक परिवर्तन के अंतर, यानी भौतिक परिवर्तन है, इस भौतिक परिवर्तन के अंदर यदि हम बाह्य जो कारक है उस बाह्य कारक को हटा दें तो जो अपने पहले प्राप्त जो अभिकारक था या जो पहले हमारे पास जो पदार्थ था वह पुनः प्राप्त हो जाता है। ये अपने पढ़ेंगे बच्चों किसमें, अपने जो भौतिक परिवर्तन के अपने होते हैं। जैसे अपने बात करें भौतिक परिवर्तन के गुण धर्म आ गए या भौतिक परिवर्तन की जो विशेषताएं उसमें इनको पढ़ेंगे। अन्य एग्जाम्पल की बात करें, अन्य एग्जाम्पल कौन सा होता है? जैसे लोहे का चुंबक बनना, लोहे का चुंबक बनना, लोहे का चुंबक बनना भी क्या होता है? एक भौतिक परिवर्तन होता है। लोहे का चुंबक बन गया। नौसादर का ऊर्ध्वपातन, नौसादर का ऊर्ध्वपातन यानी जिसको अपने ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। ऊर्ध्वपातन मतलब अगर इसको हम खुला छोड़ देते हैं या गर्म करते हैं तो ये तरल में बदलने की बजाय कि किसमें बदल जाता है, डायरेक्ट ये गैस में बदल जाता है। लेकिन उस गैस को जैसे ही अपने ठंडा करते हैं तो वापस नौसादर प्राप्त हो जाता है। नौसादर यानी N H four C L, ammonium chloride होता है ये। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें और उदाहरण की तो शक्कर में पानी का मिलना, या सॉरी शक्कर का पानी में मिलना, शक्कर का पानी में मिलना, ये भी क्या है बच्चों, भौतिक परिवर्तन के एग्जाम्पल हैं। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल किसके हो गए, भौतिक परिवर्तन यानी फिजिकल चेंज के हो गए। अब इसके बाद हमारे पास जो अवस्था आती है या अवस्था आती है वो कौन सी अवस्था आती है, ये तीन हो गए अपने पास, बर्फ, जल, वाष्प। इसके बाद एक चीज़ यहाँ पर देखो, इसको जो गर्म कर रहे हैं ना, उस गर्म करने को अपने और ठंडा कर रहे हैं, इसको अपने अलग अलग नाम से जानते हैं। और ये आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, ये आप नाइन्थ क्लास के अंदर पढ़ चुके हैं। नाइन्थ क्लास में हमने देखा था कि संघनन होता है, वाष्पीकरण होता है, ये सारी की सारी प्रोसेस आप यहाँ पर फिर से बात नहीं करेंगे, आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं। अब अपने पास टॉपिक आता है भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म। अपने पास भौतिक जो परिवर्तन, इस भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म। नेक्स्ट अपने बात करेंगे भौतिक परिवर्तन के गुणधर्मों के बारे में। भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म एग्जाम्पल हमने देख लिया, डेफिनेशन हमने देख ली, अब इसके गुणधर्म अपने देखते हैं। अब भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म क्या-क्या होते हैं तो हमें पता होना चाहिए। यहाँ पर हमने देख लिया कि सबसे पहले इसमें अगर एक नंबर गुणधर्म की बात करें तो एक नंबर गुणधर्म हमारे पास क्या आ रहा है बच्चों, एक नंबर गुणधर्म हमारे पास यहीं से निकल कर आ रहा है। देखो इसमें क्या बदलते हैं, इसके भौतिक गुणधर्म बदलते हैं, जैसे अवस्था, रंग, गंध इत्यादि बदलते हैं। तो अपने कह सकते हैं इसमें केवल क्या बदलते हैं, अपने कह सकते हैं इसमें केवल, इसमें केवल पदार्थ के भौतिक गुण ही बदलते हैं, भौतिक गुण ही बदलते हैं। भौतिक गुणधर्म अपने बात कर चुके हैं। भौतिक गुणधर्म कौन से होते हैं, जैसे रंग हो गई, उसकी गंध हो गई, ये बदलते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास क्या हो गया एक नंबर बच्चों, इसमें केवल पदार्थ के भौतिक गुण ही बदलते हैं, जैसे रंग और गंध बदलते हैं। दो नंबर देखो अपने, दो नंबर अगर बात करें तो यहाँ पर हमने बात की थी ये वाष्प है, ये क्या है, वाष्प है। अगर इसको हम जल को गर्म करें तभी ये क्या बन रही है, वाष्प बन रही है ना। अगर इसको गर्म करना बंद कर दें तो धीरे धीरे ये ठंडी होगी, ठंडी होगी तो क्या होगी, ये वापस जल में परिवर्तित हो जाएगी। जैसे हमारे पास ये स्प्रिंग है, ये हमारे पास क्या बच्चों, एक स्प्रिंग है, इस प्रकार से हमारे पास एक स्प्रिंग है। इस स्प्रिंग को अपने इधर खींच रहे हैं और इस स्प्रिंग को अपने इधर खींच रहे हैं, तो इस स्प्रिंग की लंबाई क्या हो जाएगी, थोड़ी बढ़ जाएगी। एक चीज़ ध्यान रखना, ये एक निश्चित अपनी सीमा तक ही वृद्धि करेगी, उसके बाद अगर इसको खींचते हैं तो ये टूट भी जाएगी, तो वो अपने बाद की बात है। लेकिन यहाँ पर देखो ये स्प्रिंग है, इसको अपने दोनों तरफ खींचा तो ये क्या होगी, थोड़ी सी बड़ी हो गई। जैसे इस दोनों तरफ से इसको खींचना हमने बंद किया, ये स्प्रिंग अपनी पुनः प्रारंभिक अवस्था में आ जाती है। यही अपने भौतिक गुणधर्म गुणधर्म के अंदर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखो जैसे अपने लोहा है, या आपने बचपन में बहुत किया होगा, या आपने देखा होगा कि अपने बचपन में क्या करते थे, इस प्रकार हमारे पास एक चुंबक का टुकड़ा होता था। क्या होता था, एक चुंबक का टुकड़ा होता था। इस प्रकार से हमारे पास क्या था, एक चुंबक का टुकड़ा था। इस चुंबक के टुकड़े को हम क्या करते थे, मिट्टी के अंदर इसको घुमाते थे। मिट्टी के अंदर घुमाते थे तो इसके चारों ओर इस प्रकार छोटे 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 कण चिपक जाते थे। ये छोटे छोटे क्या चिपक जाते थे, कण चिपक जाते थे। ये कण चिपक जाते थे तो ये कण क्या करते, जिसको हम बोलते थे चुंबक के बाल आगे, लेकिन ये लोहे के कण थे, इसके साथ चिपक गए थे। अब ये जो लोहे के कण ये कुछ समय के लिए क्या करते हैं, चुंबक की तरह व्यवहार करते हैं। या फिर अपने बात करते हैं कोई भी जो लोहा है उस लोहे वाले पदार्थ के अंदर विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो वो चुंबक की तरह व्यवहार करता है। किसकी तरह व्यवहार करता है, चुंबक की तरह। तो वो ये क्या है, भौतिक परिवर्तन है। लेकिन जैसे ही विद्युत धारा बंद की तो वो जो लोहा है वो चुंबक की तरह व्यवहार करना बंद कर देगा। यहीं पर आपने देखा होगा ये जो बाल हैं ये यहाँ पर चिपके हुए हैं, उस समय तो ये क्या करते हैं बच्चों, ये उस समय तो ये क्या करते हैं, अपने एक चुंबक की तरह व्यवहार करते हैं। लेकिन जैसे इस छोटे छोटे जो कण हैं या जिनको अपने चुंबक के बाल बोलते थे बचपन में, इनको अगर हटाते हैं तो ये पुनः क्या करेंगे, उसी लोहे की तरह या उसी मिट्टी के कणों की तरह व्यवहार करने लग जाते हैं, यानी चुंबक की तरह व्यवहार नहीं करते। तो अपने यहाँ पर दो नंबर पॉइंट लिख सकते हैं कि जो अपने परिवर्तन का कारण है, यानी अपने कह सकते हैं इसमें परिवर्तन का कारण हटाने पर, परिवर्तन का कारण हटाने पर, परिवर्तन का कारण हटाने पर पुनः प्रारंभिक पदार्थ प्राप्त हो जाता है। पुनः प्रारंभिक पदार्थ प्राप्त हो जाता है। पुनः जो अपने प्रारंभिक पदार्थ है वो प्राप्त हो जाएगा। जैसे मैं एक एग्जांपल और देता हूँ। हमने यहाँ पर क्या किया, जैसे हमारे पास ये क्या है कि कोई भी कढ़ाई है, इस कढ़ाई के अंदर हमने क्या डाल रखी है, चाशनी डाल रखी है। कोई भी अपने कढ़ाई ले लेते हैं, इस कढ़ाई के अंदर हमने क्या डाल रखी है बच्चों, चाशनी डाल रखी है। ठीक है, जैसे ही अपने चाशनी डाल रखी है और इसके अंदर चाशनी का मतलब क्या हुआ, इसके अंदर पानी भी है, इसके अंदर क्या है, पानी है, और उस पानी के अंदर क्या मिली हुई है, चीनी मिली हुई है। तो अपने यहाँ पर देखो एग्जाम्पल दिया था, यहाँ पर एक शक्कर में पानी या शक्कर का पानी में मिलना, तो यहाँ पर भी क्या है, ये चाशनी है। चाशनी आप जानते हो, चाशनी क्या होती है, पानी के अंदर शक्कर होती है, पानी में चीनी होती है, पानी में चीनी का मिश्रण तो है, पानी में चीनी का मिश्रण क्या होती है बच्चों, चाशनी होती है। ठीक है, अब जैसे ही अपने क्या करते हैं, ये जो चाशनी है, इस चाशनी को हम क्या करें, गर्म करें। इस चाशनी को हम क्या करते हैं, धीरे धीरे अगर गर्म करते हैं, बहुत ज़्यादा तापमान पे यदि हम इसको क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा तापमान पे गर्म करते हैं तो ये क्या हो जाएगी बच्चों, बहुत ज़्यादा तापमान पर इसको गर्म करने से ये क्या हो जाती है, अपने धीरे धीरे इसमें से जल है वो ऊपर चला जाता है।
ये धीरे धीरे जिसको इसको अपने क्या कर रहे हैं, नीचे से गर्म कर रहे हैं। ये मान लो अपने पास चूल्हा है, इसके अपने गर्म कर रहे हैं, यानी ये क्या है, नीचे अपने बोलते हैं स्प्रिट लैम्प बोल सकते हैं, या इसको गर्म करते हैं, गर्म करते हैं। इसको हम क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं। अभी गर्म करेंगे तो धीरे धीरे ये जो चाशनी है, चाशनी के अंदर पानी भी है और क्या है, चीनी भी है, तो ये धीरे धीरे पानी है ये वाष्प बनकर ऊपर चला जाएगा। ये जो अपने पानी है वो धीरे धीरे क्या होगा, ये पानी अपने धीरे धीरे वाष्प बन के ऊपर चला जाएगा। ये पानी धीरे धीरे क्या होगा, वाष्प बन के चला जाएगा, यानी ये वाष्प बन के चला जाएगा। शेष क्या बचेगी, शेष इसके अंदर क्या बचेगी, चीनी बच जाएगी। क्या बच जाएगी, चीनी बच जाएगी। तो यहाँ पर देखो हमने चाशनी बनाई थी, तो उस चाशनी के अंदर क्या डाला था, पानी प्लस अपने चीनी का मिश्रण डाला था, पानी प्लस चीनी का मिश्रण डाला थी, क्या बनी थी, चाशनी बनी थी। जैसे ही अपने क्या करते हैं, इसको गर्म करते हैं, गर्म करते हैं तो ये जो पानी है ये पानी क्या होगा, वाष्प बनेगा और वाष्प बनकर चला जाएगा। शेष क्या बचेगी, चीनी बचेगी, यानी इससे अपने पुनः क्या प्राप्त कर ली, चीनी प्राप्त कर ली। तो यहाँ पर देखो परिवर्तन का कारण क्या था, परिवर्तन का कारण था इनको हमने एक साथ मिक्स किया था, हिलाकर किया था या जो भी गर्म करके किया था, वो कारण था। अगर वो कारण धीरे धीरे अपने हटा रहे हैं तो क्या होगा, ये अपने जो चीनी है वापस प्राप्त हो जाती है। ये स्प्रिंग का उदाहरण दिया था, इस स्प्रिंग में अपने बाहर की तरफ क्या लगा रहे हैं, बल लगा रहे हैं, दोनों तरफ क्या लगा रहे हैं, बल लगा रहे हैं। तो बल लगाने पर इसके आकार में क्या हुई थी, वृद्धि हुई थी। लेकिन जैसे ही अपने क्या किया, इसमें बाह्य बल जो हटा लिया तो ये जो अपने इसकी वृद्धि हुई थी या इसकी लेंथ इतनी हो गई थी, ये वापस कहाँ जाएगा, अपनी पुनः प्रारंभिक अवस्था में आ जाएगा। जैसे आपने घरों में रबड़ भी देखा होगा, जो अपने रबड़ होता है उस रबड़ को अगर खींचते हैं तो वो लंबा हो जाता है, लेकिन उसको खींचना बंद करते ही क्या हो जाता है, वो पुनः अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाता है। अब तीन नंबर इसके गुणधर्म देखो, यह क्या होता है, यह अस्थायी होता है। ये कैसा होता है, अस्थायी होता है। ये कैसा होगा, अस्थायी होता है। अब अस्थायी का मतलब अगर स्थायी हो तो क्या हो जाए, नया पदार्थ बन जाता। मान लो पानी के अंदर हमने चीनी मिक्स की थी तो इससे चाशनी बनी थी, ये चाशनी क्या है, कोई नया पदार्थ नहीं, ये दोनों का ही क्या होता है, अपने एक मिश्रण होता है। जैसे अपने बात करते हैं, हमारे पास एक पेज है, ये हमने एक पेज ले रखा है, इस पेज को अगर हम क्या कर देते हैं, फाड़ देते हैं बीच से, फाड़ कर क्या कर दिए, दो टुकड़े कर दिए। तो मुझे बताओ इन दोनों टुकड़ों के जो गुण धर्म हैं वो इससे अलग होंगे या नहीं होंगे? होंगे क्या अलग? अलग नहीं होंगे, क्योंकि इसके अंदर अगल अगर लक्षण अलग हो जाते तो ये क्या हो जाता, ये अपने पास नया पदार्थ बन जाता। जैसे अपने बात करते हैं, अपने पास दूध है, अपने पास दूध है, इस दूध, दूध से हमें प्राप्त हो गया दही। दूध से हमें क्या प्राप्त हो गया? दही प्राप्त हो गया। अब दूध के अलग लक्षण होते हैं और दही के अलग गुणधर्म होते हैं, ये अलग लक्षण होते हैं। अब ये तो परिवर्तन कैसा है? ये परिवर्तन तो स्थायी परिवर्तन है और कैसा परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन है। लेकिन यदि हम इसको क्या करें, इस दूध के अंदर पानी को मिक्स कर दें, दूध के अंदर क्या कर दें, पानी को मिक्स कर दें, तो देखो कोई नया पदार्थ नहीं बनेगा, इन दोनों का मिश्रण ही बनेगा, तो वो क्या हो जाएगा, भौतिक परिवर्तन होगा और ये अस्थायी होगा। यदि हम धीरे धीरे दूध को अगर गर्म करते जाते हैं तो उसके अंदर वाला जो दूध, उसके अंदर वाला जो पानी है वो धीरे धीरे निकल जाता है या वाष्प बनकर चला जाता है, या फिर आजकल मशीनों के द्वारा भी इसको अपने अलग प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन ऐसी कोई प्रोसेस नहीं बनी है कि दूध से दही प्राप्त हो गया तो दही से पुनः दूध प्राप्त हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। चार नंबर अपने देखते हैं इसके गुणधर्म क्या है। चार नंबर इसके गुणधर्म की बात करें तो इसमें नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता, यानी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है, नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है। अब देखो यहाँ पर अपने देखो दूध प्लस पानी, दूध प्लस पानी मिलाया तो दूध और पानी का मिश्रण बना। अब दूध प्लस पानी को अगर मिक्स करते हैं तो दही थोड़ी बन जाएगा, रहेगा तो वो दूध पानी का मिश्रण ही, तो इसमें क्या नहीं होता, एक नया पदार्थ है नहीं बनता। तो ये हो गए अपने भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म, भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म और भौतिक परिवर्तन की डेफिनेशन। अब देखो अपने पास आता है रासायनिक परिवर्तन या केमिकल चेंज। अपने पास क्या आता है, रासायनिक परिवर्तन आता है। अब देखो रासायनिक परिवर्तन की बात करते हैं, अपने पास दो नंबर कौन सा परिवर्तन है बच्चों? दो नंबर अपने पास परिवर्तन है रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन। अब रासायनिक परिवर्तन आप समझ गए होंगे कि इसमें पदार्थ के क्या बदल जाएंगे, इसमें पदार्थ के रासायनिक गुणधर्म बदल जाते हैं। जैसे अपने बात करते हैं तो इसमें नया पदार्थ बन जाता है और दूसरी ओर इसके रंग, अवस्था, गुणधर्म सारे बदल जाते हैं। यानी रासायनिक परिवर्तन की अपने बात करें तो वे परिवर्तन जिसमें पदार्थ के भौतिक गुणों के साथ साथ भौतिक गुणों के साथ साथ उसके रासायनिक गुणधर्म भी बदल जाते हैं। भौतिक गुणों के साथ साथ उसके रासायनिक गुणधर्म भी बदल जाते हैं। भौतिक गुणधर्म तो बदलेंगे बदलेंगे, उसके रासायनिक गुणधर्म भी बदल जाते हैं। रासायनिक गुणधर्म आपको पता होगा, रासायनिक अगर हम गुणधर्मों की बात करते हैं, ये रासायनिक गुणधर्म कौन कौन से होते हैं, भी कंफ्यूज हो जाती है कई बार अपने रासायनिक गुणधर्म कौन से होते हैं, भौतिक गुणधर्म कौन से होते हैं। रासायनिक गुणधर्म की बात करें तो संगठन, अणुसूत्र, या फिर अपने बात करते हैं अणुसूत्र हो गया, उसकी रंग तो हो ही गए, रंग अवस्था ये तो अपने भौतिक गुणधर्म के अंतर्गत आए गए। अब इसके अंदर नए पदार्थ भी बन जाते हैं और साथ साथ में अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो संगठन, मेन तो अपने क्या है, संगठन बदल जाता है, अणुसूत्र बदल जाता है और उसकी अवस्था तो बदलेगी, अवस्था, रंग, गंध, ये तो उसके भौतिक परिवर्तन है। लेकिन रासायनिक परिवर्तन मुख्य रूप से क्या होगा, उसका संगठन भी बदल जाएगा, अणुसूत्र भी बदल जाएगा और नया पदार्थ प्राप्त होगा, और नया पदार्थ भी प्राप्त होगा या नया पदार्थ बनना, ये भी क्या है, जिसके एक प्रकार से रासायनिक गुणधर्म अपने मान सकते हैं। अब इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं, अपने एग्जाम्पल की बात करते हैं तो हमारे Ncert के अंदर इसके कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। Ncert के अंदर क्या दे रखे हैं, कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। जैसे अपने बात करते हैं, हमारे पास एग्जाम्पल दे रखे हैं, एक तो दे रखा है दूध का दही में बदलना, दूध का दही में बदलना, दूध का दही में बदलना, ठीक है। लोहे पर जंग लगना, लोहे पर जंग लगना। Ncert में अपने एग्जाम्पल दे रखा है कि यदि हम लोहे का तवा, तसला या कील को आर्द्र वायुमंडल में खुला छोड़ दिया जाता है तो वहाँ पर कैस, किस, कैसा परिवर्तन हो गया, किस प्रकार का परिवर्तन होगा। एक बार अब दूसरा अपने आता है भोजन का पकना, भोजन का पाचन, सॉरी भोजन का पाचन, अपने यहाँ पर ये दिखाई दे रहा होगा आपको, यहाँ लिख देता हूँ मैं, भोजन का पाचन, भोजन का पाचन। इसके अतिरिक्त हम बात करें भोजन का पाचन हो गया, लोहे पर जंग लगना हो गया, या सब्जियों का खराब होना, साग सब्जियों का खराब होना, साग सब्जियों का खराब होना, साग सब्जियों का खराब होना, ये भी अपने किसके गुणधर्म है, रासायनिक गुणधर्म है। ये रासायनिक एग्जाम्पल और रासायनिक जो परिवर्तन उसके एग्जाम्पल हो गए अपने पास, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों अपने देखा परिवर्तन क्या होते हैं, भौतिक जो परिवर्तन है कितने प्रकार के होते हैं, इनके दोनों के अपने भौतिक जो परिवर्तन पढ़ा उसके गुणधर्म पढ़े, रासायनिक परिवर्तन पढ़ा, रासायनिक परिवर्तन के अपने गुणधर्म में वो अपने पढ़ने वाले हैं अभी, ठीक है बच्चों। अपने अब देखते हैं रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म। अब आता है अपने पास बच्चों रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म।
रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म, रासायनिक जो परिवर्तन उसके क्या क्या गुणधर्म होते हैं। सबसे पहले एक नंबर अपने पॉइंट की बात करते हैं तो हमें ये पता चला कि इसमें जो बनने वाला पदार्थ है उसके रासायनिक गुणों व संगठन में प्रारंभिक पदार्थ से भिन्नता होती है। यानी इसमें बनने वाला पदार्थ, इसमें बनने वाला पदार्थ रासायनिक संगठन, रासायनिक संगठन, संगठन व गुणों में मूल पदार्थ से भिन्न होता है, मूल पदार्थ से भिन्न होता है, मूल पदार्थ से क्या होता है बच्चों, भिन्न होता है। ये बात हमने देख ली थी। दूसरा हमने देखा था कि ये प्रारंभिक पदार्थ है वो पुनः प्राप्त नहीं कर सकते, यानी इसमें अपने क्या नहीं कर सकते, इसमें प्रारंभिक पदार्थ, इसमें प्रारंभिक पदार्थ पुनः प्राप्त नहीं कर सकते, पुनः प्राप्त नहीं कर सकते। भी अपने एक बार भौतिक परिवर्तन में हमने देखा था, जैसे हमारे पास जल था, उस जल को हमने बर्फ़ में बदला था और उस बर्फ़ से हमने वापस क्या प्राप्त कर लिया था, जल प्राप्त कर लिया था। लेकिन ऐसा रासायनिक परिवर्तन में नहीं होता है। नेक्स्ट बात करें तो यह परिवर्तन स्थायी होता है। यह परिवर्तन क्या होगा, स्थायी होगा। यह परिवर्तन स्थायी होता है, स्थायी होता है। ठीक है, नेक्स्ट अपने बात करते हैं चार नंबर इसके अंदर, तो इसमें नए पदार्थ का निर्माण होता है, यानी अपने नेक्स्ट कहते कह सकते हैं इसमें एक नए पदार्थ का निर्माण होता है, नए पदार्थ का निर्माण होता है, नए पदार्थ का निर्माण होता है। ये हो गया अपने इस रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म। अब देखो बच्चों, यहाँ पर अपने पास एक समीकरण आती है, बहुत इंपॉर्टेंट समीकरण है, C प्लस ओ टू, इससे बनता है सी ओ टू। ये क्या है, कार्बन है, ये क्या है, कार्बन है, ये क्या है, ऑक्सीजन है, ये कार्बन, ये ऑक्सीजन है, और यहाँ पर ये क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। ये क्या है, Carbon dioxide, carbon dioxide है। अब देखो यहाँ पर बच्चों जी कार्बन है, ये कार्बन इसके साथ अभिक्रिया करी ऑक्सीजन के साथ और बनाया क्या इसने, CO2, carbon dioxide बना लिया। अब यहाँ पर ये जो परिवर्तन हुआ ये स्थायी परिवर्तन हुआ है। ये कैसा है, स्थायी। इसको अपने बोल सकते हैं अभिकारक। वैसे अभिकारक और उत्पाद जो अपने आगे बात करेंगे क्या होते हैं, लेकिन यहाँ पर आप इतना ही जानो कि ये अभिकारक है और ये क्या है, उत्पाद है। ये क्या है, उत्पाद है। ये दोनों अभिकारक हैं, यानी अभिकारक कौन सा है, एक तो कार्बन अभिकारक है और एक कौन सा, O2 अभिकारक है। और बना क्या है, उत्पाद बना है। उत्पाद क्या है, CO2 है। अब देखो इन अभिकारक से उत्पाद तो बन गया, लेकिन इस उत्पाद से अपने पुनः क्या नहीं प्राप्त कर सकते, अभिकारक प्राप्त नहीं कर सकते। यानी अपने ये दो पदार्थ, इन दोनों पदार्थों से मिलकर एक पदार्थ बन गया जिसको अपने नाम दे दिया उत्पाद। अब इस उत्पाद से जो प्रारंभिक पदार्थ हैं उन प्रारंभिक पदार्थों को अपने प्राप्त नहीं कर सकते। अगर ऐसा होता तो ये परिवर्तन कैसा हो जाता, भौतिक परिवर्तन हो जाता, लेकिन अपने इसको पुनः प्राप्त नहीं कर सकते क्योंकि ये क्या हो गया, स्थायी हो गया। एक तो देखो इसमें जो बनने वाला पदार्थ है उसके गुणधर्म इससे चेंज आ गए, ठीक है। कार्बन के गुणधर्म अलग हैं, ऑक्सीजन के गुणधर्म अलग हैं, कार्बन डाइऑक्साइड के गुणधर्म अलग होते हैं। तो सबसे पहला अपने गुणधर्म क्या लिखा, बनने वाला जो पदार्थ है वो रासायनिक संगठन में गुण में मूल पदार्थ से भिन्न होता है, यानी इस कार्बन और ऑक्सीजन से CO2 क्या होगा, भिन्न होगा। दूसरा, इसमें प्रारंभिक पदार्थ पुनः प्राप्त नहीं कर सकते, यानी जैसे हमने CO2 बना ली, इस CO2 से वापस कार्बन और ऑक्सीजन प्राप्त नहीं कर सकते। यह परिवर्तन स्थायी होता है। स्थायी का मतलब एक बार इससे कार्बन प्लस ऑक्सीजन मिल गई तो क्या बन गई, CO2, ये क्या है, स्थायी है। या फिर अपने कार्बन लकड़ी को जलाते हैं किसकी, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, तो बनता क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, यानी जिसको अपने धुआं बोलते हैं उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड वो बन जाती है। तो ये परिवर्तन स्थायी होता है, वापस से कार्बन और ऑक्सीजन प्राप्त नहीं कर पाएंगे। उसके बाद देखो इसमें एक नए पदार्थ का निर्माण होता है। नया पदार्थ बना ये देखो यहाँ पर कार्बन है अलग गुणधर्म वाला है, ऑक्सीजन अलग गुणधर्म वाला है, और बना क्या है, CO2 बना है, CO2 अलग गुणधर्म वाला एक नया पदार्थ बन गया है। तो इस प्रकार अपने कह सकते हैं कि रासायनिक परिवर्तन के अंदर एक नया पदार्थ बन जाता है और उस नए पदार्थ से पुनः जो प्रारंभिक पदार्थ हैं या पुराने पदार्थ हैं उनको अपने प्राप्त नहीं कर सकते। तो ये रासायनिक परिवर्तन हो गया। तो अपने इस क्लास के अंदर देखा बच्चों, भौतिक परिवर्तन देखा, भौतिक परिवर्तन के गुणधर्म देखे, रासायनिक परिवर्तन देखा, रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म देखे। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर इस क्लास को अपने रोक देते हैं या विराम देते हैं और मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में इससे आगे वाले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप लोग बच्चों मस्त रहिए और अपनी पढ़ाई या स्टडी करते रहिए। ठीक है बच्चों, मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। ओके, धन्यवाद।